नमस्कार, जय हिंद। यदि आपने भी SSC GD का एग्ज़ाम 2023 में दिया है तो आपके लिए एक बड़ी खबर है, साथ में आप सभी के लिए एक अच्छी खबर भी है। जैसा कि आज 23 फरवरी हो चुका है और आंसर की 18 फरवरी को ही जारी किया गया था। उसके बाद से छात्रों के डाटा के आधार पर आपको जो कट ऑफ बताया गया था वही आपको डाउट में डाल रहा है कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं, क्योंकि जो छात्र कम नंबर लाए हैं लगभग 30 प्लस या 40 प्लस, उन छात्रों को ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो आप सभी को परेशान होने की जरूरत नहीं है। जो लिस्ट मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, यदि उस लिस्ट के हिसाब से आपका नंबर है तो आप लोग अपने फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं, क्योंकि उसके आगे कट ऑफ जाएगा नहीं, जो फाइनल कट ऑफ जारी होता है। तो चलिए बिना किसी देरी के जान लेते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें ताकि आगे आने वाली हर अपडेट आपको समय पर मिलती रहे। तो देखिए दोस्तों, ये वो कट ऑफ है और इसमें सभी स्टेट की बात कर ली जाए, एक एवरेज निकाला गया है हर स्टेट का और हर कैटेगरी का। जनरल की बात करें तो जनरल में जो 122 से 128 तक ला रहे हैं छात्र, वे बिल्कुल सेफ जोन में हैं और 115 भी उनका कई स्टेट में है जनरल वालों का। और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो 116 से 120 बताया जा रहा है, जो कि 110 से लेकर 120 के बीच में है यहाँ पर। और ओबीसी वालों की बात की जाए तो ओबीसी वालों का 120 से 126 ही रहेगा और इसमें भी कई राज्यों में 110 हो, हो सकता है। तो यदि आप लोग ओबीसी, जनरल या ईडब्ल्यूएस के छात्र हैं तो आपका इतना रहने वाला है। एससी और एसटी ईडब्ल्यूएस का यहाँ पर कुछ कम रहेगा। ईडब्ल्यूएस यानी इसमें भी कई नक्सलवाद एरिया हैं, वहाँ का बहुत कट ऑफ कम रहता है। तो ये सब देख लीजिएगा, इतना ही कट ऑफ इस बार रहने वाला है, इससे ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा यदि आपका इतना आ रहा है। और इसमें भी आपके 4 से 8 अंक जुड़ेंगे नॉर्मलाइजेशन में, और फिर कुछ प्रश्न गलत हुए हैं। तो इस हिसाब से आप सभी को डरना नहीं है, आप सभी को फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी है यदि इतना आ रहा है तो, और सिलेक्शन भी आपका होगा।